Welcome to Ajmer Rasoi. आज हम बनाएंगे makki ki roti. इसमें हम पालक और तिल भी डालेंगे। इससे ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और बहुत हेल्दी होगी। ये सर्दियों में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए डेढ़ कप मक्की का आटा, वन फोर्थ कप गेहूं का आटा, थोड़ा सा कटा हुआ पालक, वन फोर्थ कप तिल, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा तेल। सबसे पहले एक बर्तन में हम डालेंगे मक्की का आटा। इसमें हम डालेंगे नमक, गेहूं का आटा और तिल। इन सबको हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें कटा हुआ पालक डालकर इसे इसमें मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालेंगे और इसका आटा गूंद लेंगे। हम इसे इस तरह दो तीन मिनट मसलेंगे। ये हमने इसे अच्छे से मसल लिया है और हमारा आटा तैयार है। अब हम इसकी इस तरह से छोटी लोई बनाएंगे। मैंने हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लिया है। इस तरह से हम रोटी हाथ से तैयार करेंगे। हम थोड़ा सा पानी हाथों में और लगाएंगे ताकि ये रोटी हाथों में चिपके नहीं और अच्छे से तैयार हो जाए। ये हमारी रोटी तैयार हो गई है। अब हम इसे सेकेंगे। ये मैंने तवे पर थोड़ा सा तेल लगा लिया है और इस पर हम रोटी को सेकेंगे। अब हम इसके बॉर्डर पर तेल डालेंगे। हमें गैस को फुल फ्लेम पर रखना है। हमारी रोटी एक साइड से सेक चुकी है। अब हम इसे दूसरी साइड से भी सेकेंगे।
हमारी रोटी दोनों साइड से सिक चुकी है। अब हम इसे उतार लेंगे और गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें।